नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं डीपी आप लोगों के सामने एक नए वीडियो के साथ आज हाजिर हूँ। यह जो चित्र दिखाई पड़ रहा है किसका है? ये चित्र है PARAMVEER CHAKRA का। आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि रक्षा सेनाओं में के लिए, रक्षा सेनाओं के लिए उच्चतम शौर्य सम्मान जो है PARAMVEER CHAKRA है। इसको पीवीसी भी कहा जाता है। इसकी स्थापना 26 जनवरी 1950 को की गई थी और ये सम्मान दिया किसको जाता है? जो जल, थल और वायु में शत्रु पक्ष के लिए विशिष्ट वीरता लड़ते हुए, शत्रु पक्ष से लड़ते हुए विशिष्ट वीरता या आत्मबलिदान देता है, उन्हीं को दिया जाता है। ये मरणोपरांत भी ये पुरस्कार दिया जाता है। वैसे इसको वैधानिक रूप से प्रभावी माना गया था 15 अगस्त सन उन्नीस सौ सैंतालीस को। अब अगर PARAMVEER CHAKRA के अर्थ पर जाएं तो क्या होता है? इसका मतलब होता है वीरों में सर्वोत्तम को दिया जाने वाला पुरस्कार। अर्थात वीरों, वीर का अर्थ साहसी होता है, जानती है। चक्र का अर्थ होता है पहिया। अब इसकी बनावट कैसे? तो वास्तव में कांसे का बना होता है ये पूरा, और इस तरह से कुछ दिखा, ये डिजाइन होती है, ये देख रहे हैं, इसमें कुछ दिखाई नहीं पड़ता, इसीलिए मैंने इसको जो है इंटरनेट से इसका साफ चित्र लिया था, जिससे आप लोगों को पता लग सके कि इसमें होता क्या है। तो अब ये PARAMVEER CHAKRA है, इसमें क्या होता है कि इसमें एक गोला होता है, कांसे का बना होता है, 1.38 इंच व्यास का होता है, इसमें उभार होता है, ये शेर भारत का चिन्ह बना हुआ है। इसके चारों तरफ चार जो हैं इंद्र के वज्र की डिजाइन बनी हुई है, देख रहे हो ना, इंद्र के वज्र की चार प्रतिकृतियां होती हैं, डिजाइन होती है। पृष्ठभाग पर दो कमल के फूल के साथ हिंदी और अंग्रेजी में लिखा रहता है PARAMVEER CHAKRA, उभरा हुआ लिखा रहता है, जिससे कोई अंधा व्यक्ति भी अगर छू करके जानना चाहे तो जान सकता है। इस क्रॉस को, PARAMVEER CHAKRA को यूनाइटेड किंगडम की विक्टोरिया क्रॉस के बराबर या यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के पदक ऑफ ऑनर के बराबर डिजाइन किया गया है। इस पूरे इस जो PARAMVEER CHAKRA पदक है, इसकी डिजाइनिंग किसने तैयार किया था? तो इसकी डिजाइनिंग तैयार किया था श्रीमती सावित्री बाई खानोलकर ने। श्रीमती सावित्री बाई खानोलकर, जिनका जन्म स्विट्जरलैंड में 20 जुलाई 1913 को हुआ था। इनका नाम क्या था? इवावोन लिंडा मेदे दे मारोस। क्या नाम था? इवावोन लिंडा मेदे दे मारोस। अब इनका नाम तो सावित्रीबाई खानोलकर इसमें लिखा जाता है, क्योंकि इन्होंने उस समय कैडेट हुआ करते थे मेजर जनरल विक्रम रामजी खानोलकर, इनसे शादी किया था। और major general Vikram Ramji Khanolkar cadet के रूप में यूनाइटेड किंगडम में जब थे, रॉयल मिलिट्री एकेडमी में थे, तो वहाँ से छुट्टियाँ मनाने के लिए स्विट्जरलैंड में गए थे। वहाँ एक दूसरे इनको देखते ही इनसे प्रेम हो गया, तो लव मैरिज कर लिया। बाद में इन्होंने अपना नाम बदल करके सावित्रीबाई खानोलकर रख लिया। इनकी भारतीय संस्कृति के बारे में बहुत गहरी जानकारी थी, अनुराग था, इनको जानकारी थी, इनको बहुत प्रेम था। और इनका कला कौशल भी बहुत लोगों को मालूम था, कला कौशल के विषय में भी, इसलिए इनको पदक की अभिकल्पना के लिए चुना गया। और ये जो PARAMVEER CHAKRA का डिजाइन देख रहे हैं, ये इन्हीं की कल्पना है। किसकी? ये क्या नाम है इनका? सावित्रीबाई खानोलकर, ठीक है, जो कि मेजर जनरल विक्रम रामजी खानोलकर की वाइफ है। इन्हीं की कल्पना थी। यही नहीं, इन्होंने अशोक चक्र की भी कल्पना की है, महावीर चक्र, कीर्ति चक्र, शौर्य चक्र, वीर चक्र और जनरल सर्विस मेडल जो दिए जाते हैं, इनकी भी कल्पना इन्होंने ही किया था। ये बात अलग है कि यह पुरस्कार सबसे पहले किसको दिया गया। इन्हीं के एक रिश्तेदार थे, खानोलकर जी के ही, मेजर जनरल विक्रम रामजी खानोलकर और सावित्रीबाई खानोलकर के रिश्तेदार थे। इनकी बेटी का नाम था कुमुदनी शर्मा और उनके देवर थे मेजर सोमनाथ शर्मा। उन्हीं को पहला PARAMVEER CHAKRA का सम्मान दिया गया था। अर्थात इन्होंने जो ये पुरस्कार बनाया, ये अपने ही रिश्तेदार के लिए सबसे पहले दिया गया, इन्हीं के रिश्तेदार को दिया गया, मेजर सोमनाथ शर्मा को, जो कि 1947 में बड़गाम की लड़ाई के बाद में शहीद हो गए थे। तो बाद में तो श्रीमती खानोलकर 26 नवंबर 1990 को इनका निधन हुआ था। श्रीमती खानोलकर का जन्म कब हुआ था पीछे बताया होगा, 20 जुलाई 1913 या 20 जुलाई 1913 को स्विट्जरलैंड में, ठीक है। तो ये पूरा PARAMVEER CHAKRA के विषय में है। आगे आने वाले दिनों में मैं कुछ और वीडियोज बनाऊंगा जो कि आप लोग इन PARAMVEER CHAKRA विजेताओं पर होगा। आशा है कि आप लोग इससे लाभान्वित होंगे। नमस्कार, आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।